येस भी नेस्ट है इनुटमबर सिक्स से डिस्पर्शन आप लाइट और पैलाटोपिक बनेगा प्रीजम भी प्रीजम देखिए सबीने क्या होती है इतनी सी होती है तो सही प्रीजम होंगी इतनी सी तो होना भी है रेक्टेंगलर प्रीजम प्रीजम के अंदर तीन और टू ट्रेंगलर फेसी होती है पता है ठरी रेक्टेंगलर फेसी एन टू ट्रेंगलर फेसी थी प्रीजम एक डिवाईस है जो डिसपरसम राइट को शहर करता है डिसपर समगता हैं गाँ आग आपको जब वाइट राइट पास करती है परिजम से इट स्प्लिट इंटु सेवन कलर वे परीजम होती किया है अपने कॉपी देखी नैसे कॉपी रख दो भी कोपी ऐसे करके तो प्रीजम का यह पार्ट आभी क्लास आपने प्रीजम देखी हो तो ऐसा कुछ बनाया जाता है ऐसा बनाते हैं हाँ बढ़ना रहे हैं ऐसा बनाते हैं कर लोगे परीजम रखने का तरीका यह कौपी दुम्हें रख पतली वाली भी कौपी जब रखोगे इसको ऐसे तीन फेस होंगे तीन रेक्टेंगलर फेस होंगे कौन कौन से एक यह वाला एक नीच से भी होगा भी ऐसे कर लोगे इटेव थरी रेक्टेंगलर फेसिज चेंग है यह समें रहा रहा है टो यह यह स्वक्सत Direction पूंज रखने तो एario के सीतर आपके सामने प्रिंसिपछन भी इसको बोलते हैं यह से रखा हुए जो आ पार कि बना रहा है तो प्रिंसिपल शेक्षन से कर लोगे अब प्रिजम के अंदर देखिए जब अरड़नी प्रिजम यूज करते है ले वोटरी से अंदर हर एंगल इसको कोई दीखत नहीं है कोई भी अंगल योज्ट कर सकते इसका गुथ लोग एक्सोम में कोई अच्छी खास एक्स्परिमेंट के लिए प्रीज़ मे यूज्ड करते हैं तो उसका एक एंगल बढ़ा होता है जो एंगल बढ़ा होता ऊंको क्या वोलते हैं प्रीजम एंगल थी कै spy डूसरा ये ये यमा प्रिंसिपल एज़, समझ में आया, प्रिंसिपल को इसे रखा जाता है, वैसा, जो आप युज करते हैं, आप पैंजी से ड्रा करते हैं, इसको नीच ऐसे, तो एक ट्रेंगल बनती है, कर लोगे, जो सफेस आपके सामने है, इस जो आपके सीपल, जो एंगल बना बड़ा होत a prism having three rectangular faces, three rectangular faces and two triangular faces, okay, made by any refracting medium, made by any refracting medium, okay, बताएंगे इसको भी आगे चल की के मिनेंगे इस बात का, आगे लिखिए, लिखिए दाफेस A, B, C, जो diagram बनाना बाद में आपको, लिख बालिक दीजिएगा, दाफेस A, B, C is called principal section, दाफेस A, B, C is called principal section, ये लिख दो, साथ में ही, angle A is called prism angle, angle A is called prism angle, okay, and A, D, A, D is called principal edge, principal edge, EDG, कर लोगे, ये basic अभी, what is a prism, तो prism में आपको reflections करवाना भी, आपने glass lab में किया होगा, तुसमी classes के अंदर भी, किया है न, उपिल लगा के करते हैं लोग, ये मारा experiment अभी, अभी, आप देखों में, करते हैं, करते हैं, किया करते हैं लोग, उसके बाद एक परीजम होगी, उसको पेपर पर रखूंगा ऐसे भी, ऐसे रख दी, और मैं पैंसे द्रा कर दूंगा, उसकी बांटरीज को भी, ये ऐसा फूम बनेगा, भी, ट्रेंगल का फूम बनेगा, एक्सपरिमेंट कैसे करना है, ओके, ये फूम बना, क्यों क्यों बना हम लोग, बार-बार परीजम उठानी पड़ेगी मेरे को, उसी पोजिस्म बखने के लिए, इमने ये बना दी, बांडरीज सेट कर दी भी, यहां से, ठीक है, हम क्या से ऑपर पीन से लिएगे, वाहां समय देगा ना, कमा फेर द्रय नॉर्मल, इमने अडर करेंगे, और यहां सिस्मा बना दिएू बीज़ी आपना देक लाइन खीश देंगे त्षिश लिगर के अंकल के भी कोई भी अंगल हो सकता यह अब क्या करेंगे इस लाइन के ऊपर दो पिल लगा लेंगे ओल पिन से ठीक है अब परिज्यम को अपिस रखेंगे पर बॉंटरी के ऊपर और इस से अब्ज़र करेंगे कश्काने कीका आपको देखेंगे अनको पहा तो एक और फिल लगानी है यह टीन पिन हाओ कर देखना आपको वह इंगा बल्डाइं त्यों आपके इस अस इंतुर्थ पिन लाग नहीं गहीं निकाल लोगे निकालते इस पर पे बंद हैंगे और उसने अब क्या करोकेग अब यहां पर टॉच कर रही है यहां पर ड्रा करोंगे डी से नॉर्मल भी नॉर्मल हो गई तो यह कुछ एंगल आया होगा तेखिए अगर प्रिजम ना होती तो भीम जैसे चलती स्टेट लाइन में प्रिजम होने के बाद भी मैसेज आई है तो इसका एक्चल पाथ ही होना इसको बोलते हैं एंगल अभ डइविएसंस यह निकलना होता हमको प्रैटिकल में यह करना होता कि कर लोगे फिर इसको रिपीट करेंगे 40-40 के लिए 50 के लिए 60 के लिए 70 के करेंगे अब बर करेंगे कम से आठ नो रिडिल लेंगे और टेबल बनायेंगे किसके बीच कि एं इसको बीच कि एंगल डइविएसंस के बीच किनकी हराई पर बदल रहा है कर लोगे उस टेबल के बशचे में ग्राफ एसा बनेगा इस किसके बीचका है यह यह आई के पीचका ओंगल ऑफ डेविएसंस जाओ गराफ में सारी दूपल करोगे ना कराफ का आए बीच आगा कर लोगे इसका इस तरह गराव बनेगा पहले दिए लगेगा आपको की डेल गट रहा है भी फिर देल बढ़ रहा है दिंक्रीजिंग दाई है ओके फिर हम एक पॉइंट चेक करेंगे यह आंक पॉइंट जोक रहा है खास एंग ए ऐंगल पे डेल की वैलु जबसे कम हमें सबसे कम एल्य है डिल की सबसे कम मुड़ी है यह यहां पर बिंब्स कर लाएं इसको बोलते हैं इंगल मिनिममं 235 के बंगल मिनिम्म डेविए इस कंडिम संगे यह एंगल जब बरापर हो जाते हैं है एंगल वार्फ wolves आप सब्सक्रावबर हो जाते हैं इंगल उंगर इंगल आप सेपैल के गाया बराबर जाते हैं तो इससे तो अत्य हम minus प्रिजम का प्रिंसिपल सेक्सिन अभी जब के सामने हैं यह सार ना और यहां से यहां पर ड्रा करते हैं कि इस नॉर्मल कि कर लोगे रूज के गोड़िंग क्या कर रही है तो इट बेंट वाट था नॉर्मल से तो कैसे मुड़ेगी होगा नॉर्मल चैसे वाई क्लास यह ऐसे जाने चीए तो इस बेंट वाट था नॉर्मल से समझ में आई बात है फिर यहां पर कुछ हो रहा है लाइट ट्रेल कर यह देंसर चे रहर में तो नॉर्मल ट्रा करें यहां पर इस एंगल को बोलते हैं इंसिडेंट एंगल इसको मां आई बोले लू नॉर्मल को यहां पर ले जाएं यह क्या होगा डागरम डंग का बनाना पड़ेगा यह एंगल ओफ रिफ्रेक्शन्स होगा किसके बीच का है नॉर्मल के बीच का और इसको बोलते हैं इंगल ओफ इमर्जेंट इस एंगल से बीम्स बार नेकल रही है इसको भी आई ले लेते हैं लोग इट इस आई टू और यह नॉर्मल इसका है यहां पर आर टू बही आटू ले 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 आर टू इस और नॉर्म तो नाम देते हैं विम्स को इस पी क्यो आर एस पी क्यो आर एस वाज में आया अब इस डिए बनाना शुरू गया होगे अगर प्रिजम ना होती तो वह तो बीम्स टेट चलती भी आप यह सर नॉर्म अभी वह उने के बाद पर एंगल मुड़ चुकी है कितना मुड़ चुकी है यह एंगल निकालना हमको इडिज डेल एंगल ऑप डेविएसंस साही है तुक्पी कि वारेस इडिज एम इडिज एंगल यह एंगल कोन है दो नॉर्मल के बीज के अंगल है समझ में आई बातें डियागरम बनाओ यह जो एंगल है वह इसको मैं एंगल वन माल लो भी और यह एंगल टू है क्या थो बना लियए अगर चेकरो ट्रेंगल को इंदा ट्रेंग बेंड इसे बात को जो दो पना लाई पढन वाए घण लाए यह गविए आउनग आप डेव एशनज निकलनाक्र निकलनाक्स जो अम तीन हम्मर पूछा जाएए आपसे क्यों एंगल ऑफ डेविएसंस का पूसेज़ एगा डेल की बारे बताना आपको लिख दो डेल लिखिया है डेल इंगल ऑप डेविएसंस डेल निकाला मेरे को पहले तो यह ठीक है इसके ट्रेंगल्स यूज कर रहा हूं इंदा ट्रेंगल्स MQP देखो भी सोरी MQR इंदा ट्रेंगल्स MQR MQR दिख रहा है ट्रेंगल्स इस ट्रेंगल्स के अंदर आउट ट्रेंगल्स कौन सा है डेल इदा आउट ट्रेंगल्स भी तब पर डेली निकालना है डेल बराबर कितना हैगा एंगल वन प्लस एंगल टू भी एंगल वन प्लस एंगल टू यस और न आप डंग से अंगल 1 किसके बढ़ाबर है कि यह लाइन जा रही है यह लाइन जा रही है यह आई तो पूरा अंगल कितना है आई आ कि इसके बढ़ाबर है एंगल 1 plus r1 के बढ़ाबर है कि and तो एंगल 1 is equal to I1 minus R1 I1 minus R1 स्माद में आ रहा है कि नहीं आ रहा है सिमिलरी यहां पर हो रहा है I2 यह पूरा एंगल कितना है complete एंगल I2 इसका पोजिट एंगल होगा तो I2 किसके ब्राबर होगा एंगल 2 प्लस R2 एंगल 2 प्लस R2 तो एंगल 2 is equal to I2 minus R2 यहां तक को डाउट किसी को दिख रहा है नहीं दिख रहा है क्यों तो इसमिलर कहते हैं भी putting in the first equation भी putting in the first equation del is equal to angle 1 is equal to I1 minus R1 प्लस I2 minus R2 सही लिखा है मैंने तो del का value हुआ मैंने को कटा कर लेता हूँ I1 प्लस I2 मैंने को मैं निकाल लेते हूँ R1 प्लस R2 भी क्या सही लिखा है यह बात तो मेरा del का value हुआ del is equal to I1 प्लस I2 मैनेस R1 प्लस R2 इसी दा फर्स सेकिंड एक्वेशन सेकिंड एक्वेशन स्वेशन सही है अब देखो हमारा मेन कम रहे है भाई I1 I2 और निकलना चिदी सी बात ही है अब यह निकलने पढ़ेगे मेरे को तुब अब प्रोलम है कि I1 I2 निकाले कि ऐसे भी इसके में ट्रेंगल्स यूज़ करता हूं वह जोती ट्रेंगल्स दिख रही हैं आपको सारे यूज़गर लेगे हम लोग इन्दा ट्रेंगल्स QNR इन्दा ट्रेंगल QNR चेक करो वह कुन सी है QNR दिख रही है इस यूज़गर QNR2 पलस एंगल N इक्वल टू 180 अरे साही है कि नहीं कर लोगे इस इदा इक्वेशन थर्ड भी कुछ लग नहीं किया मैंने इसमें अपको आता है बात ठीक है सारी नोटन की कर रहे है किसके लिए आया और इनको निकालने के लिए हो जाएगा फिर मैं रेक्टेंगल्स AQNR AQNR चेकरो कौन सी है क्यों गया अच्छा इन रेक्टेंगल्स AQNR AQNR इस रेक्टेंगल्स दिख रहे है बाई मरे वदा तो यह अंगल कितना अभी आई बोल रहे है 90 डिग्री है यह आई कैसे यह नोर्मल है इस सर्फेस पर नॉर्मल ड्रा किया गया है यह कितना अगल पुरा यह निक्यू और आर तो 90 हैं और पिसी रेक्टेंगल्स के एंगल्स का उसम कितना होता है 360 तो एंगल ए प्लस एंगल क्यू प्लस एंगल एन प्लस एंगल आर एक्वल टो 360 ले सकता हूं सही है कि नहीं है अब इसमें एंगल ए एंगल क्यों तो 90 है प्लस एंगल एंगल आर तो 90 है एक्वल टो 360 बता दो 90 प्लस 90 वो नेटी इस तरफ जाएगा मैनेस का 180 तो ए प्लस एन एक्वल टो 180 डिगरी एक्वेशन नमबर 4 भाई सही है थोड़े आ लेंधी जरूर होगा मेरा टोप ने लेकर नहीं असान होगा वे बोग्वाले से अब इसमें देखिए एंगल थर्ड और फोर्थ में किस साइड की परापर है बेल जो जो राइट परापर हो तो लेट परा परापर होनी चीए एंगल R1 पलस R2 पलस NB सही है? अरे सही है कि नहीं है? N से N कट दे? तो A is equal to कितना हुआ? R1 पलस R2 एक रिलेशन है भी परीजम एंगल निकलने का तरीका भी कर लोगे? पूद से दिया में लेगा आपको दिया में लेगते और भी जी है आर नाट ने करना यहां से भी कर लोगे की नहीं कर लोगे अब इसको देखे कैसे भी मैद अब देखिए जब हमने राइट करो आता किस मोइनड के उपर किस पुएंड के उपर पहले स्टाइएंट कहां से होगी अकोरडिंग टू सनेल लाज क्या था है साइन आई वन बाई साइन आर वन इक्वल टू मुव ऑफ द गलस जिसका बनाव परीजम से यह बात सही है अगर एंगल समॉल यूज गूरू तो आई आर को छोड़ दो भई स्वारी साइन को छोड़ दे बचेगा कैस में पर ना भी यह कर लोगे तो वट दे वैलियो फाई वन भी मिव और वन म्यू आर वन सही है उसी तरीके से आप सेगेंड पॉइंट पर स्वारी कर सकते हो जहां से एक्जिट कर रही है विम्स पी की वारेस एड़ दा आर अगें अप्लाई सनेल ला कैसे लेको मता हो जाली से बेड़े को यह पता है नहीं हो लोगे अचल रहा है नहीं साइन आर टू बाई आई टू तो किसका एगा मिव गलास का की एर का अम एर का चाहिए नहीं तो गलास का चीए बड़ा करो इस और नो तो क्या लिखोगे साइन आई टू बाई साइन आर टू इकवल टू म्यू अगलास यह बात मंद में आती है तुम लोगों को इसका भी एंगल सब्लों कर दीजिए तो आई टू बरावर है म्यू आर टू भई एक्वेशन सेकेंड कोन सी थी भी जब डेल आगे था टू मैंने म्यू आर टू यह था पुटिंग इन दा फस्सेकंड एक्वेशन तो डेल क्या था वाई ख्लास I1 plus I2 what is the value of I1 I2 लिख दे मिव रवन plus मिव रटू यह सर नो और एक बार बाद में कर लेंगे मानेस क्या था R1 plus R2 R1 plus R2 यह सर नो इसको रप कर दूँ भई इस तरफ बोले को equal to R1 plus R2 minus R1 plus R2 सही है के नहीं है अगर आपको यादों टंक सिया दो मने अभी लिखा था A is equal to R1 plus R2 था भी अभी फुरूग गिया था A is equal to R1 plus R2 putting the values भी mu A minus A del is equal to mu minus 1 into A this is the angle of deviation समझ में आया के नहीं आया यहां तक टोपी का तीन नमबर का भी very important formula भी second point करते हैं बाते नहीं अभी second point करते हैं prism formula भी इसका बाते नहीं अभी prism formula करते हैं देखो कैसे होगा यह experiment बार-बार किया गया भी अम लेब वरक कररे हैं वह नोग है लोग लेब वरक कर रहे होते हैं और यह experiment बार-बार किया गया किया गया और एक graph बना गया किसका कि यह डेल के बिचका था और आज के बिचका वे क्योंकि आज से यह बगल रहा था भी आज और अब इस गराफ से ऐसा पनावे करा आपी इस तरह एक टाव सार एक हास of minimum deviations ईंगल of minimum deviations इस पे क्या उबज़र हो उब एक कि सारे एंगल बरभर होगे कम से कम तो दो भी हो सकता तो क्या उबज़र हो लिख दो यह गरह बनाएगा जरूरी यह विक तो एंगल-प्मिनियूम डे सेंस में क्या होगा जो आई एन है और पराफर हो जाएंगे और आर वन और यार-टू बी बराफर हो जाएंगे यानि यह कुछ तो एंगल होगा वे class यह भी कुछ एंगल होगा it is R शही है कि नहीं है जो लोग ने formula drive किये हैं उन भी कैचेंज होगा वे मैं लिखा था एक formula I is equal to I1 plus I2 लिगा था ना वे यह क्या बन जाएगा 2I R बनता यह यह R1 plus R2 तो क्या हो गया 2R तो what is the value of R AY2 यह सार ना what is the value of R AY2 तो डेल की value क्या होगा इकलास डेल हम निकाल चुके तरफ गरदेश को डेल इस एक्वाल डेल नी रहेगा डेल मिनिम हो जाएगा एंगल उफ मिनिम्म डेविएसंस फर्मुला क्या बना था मियू माइनस 1 इंटू उसको यूज नहीं कर रहे है उससे पहले वाले फर्मुला को यूज कर लेते हैं I1 plus I2 minus R1 plus R2 वाले को यह सार नो फर्मुला क्या था I1 plus I1 एक बढ़ लिक देता हूँ I2 minus R1 plus R2 यही था तो डेल M is equal to इसको मैं 2I ले सकता हूँ minus 2R minus A 2R यह सब्सक्राइब एभी है वो A लिख दो कोई प्रोलम नहीं है उसकी लिख दो एफी देते हैं इसको बाद में तो ओगे R1 plus R2 क्या है A यह थो है ओके क्या आप यहां से I1 निकाल I निकाल सकते होई तो क्या हैगा डेल M plus A by 2 चक्रो क्या से ले क्या मैंने क्या आप स्नेला प्राइब करते हैं किसी भी पॉइंट पे जहां से निकल रही है वहां से निकल रही है जेख लेजिए according to Sinella according to Sinella क्या था mu is equal to मैं रहता हूँ sin I by sin R क्योंकि सारे एंगल बरापड़ी तो हो रहे हैं I and R की फोम में है तो चाहे R2 ले लो चाहे sorry चाहे I1 ले लो चाहे I2 ले लो एक यह बात हाँ yes or no तो I by R तो putting the value of I and R हम अमरे पस value अभी अभी हम नूई ही बोलेंगे कि मैं नी में कला चोटें कला चोड़ देंगे value है तो क्या अंसर आएंगे sin I I कितना है Del M plus A by 2 divided by sin A by 2 this is called prism formula क्या ना में इसका prism formula सही है next up भी करते है class dispersion of light भी dispersion of light लेकिए it is a phenomenon it is a phenomenon of it is a phenomenon of splitting of light splitting of light into seven color into seven color when it passed through when it passed through the prism when it passed through the prism it is a phenomenon of splitting of light into seven color when it passed through the prism बेकिए बेकिए लो उपर कॉनसा होता है red नीचे कॉनसा होता है बोईज इसको बोलते है dispersion of light विए ये एक्चूल में spectrum of white light होता भी मैं आपको बला spectrum क्या होता था इनर्जी क कर वाना है जो रंग九 व कि इसको चाहते हैं एनरजी चाहते हैं इस भी बोलते रंग होते निए और रग सरफ किसके वॉरमेशन है ईनकि शेमे यसित्ष कार्मयन कर लेते हैं कि व्यकुंकि वुढ पे इसमें फॉल से इस इसका फर्मूला क्या बनता देखिए मियूज इक वल्टो ए प्लस बी बाई लेम्डा स्केयर प्लस सी बाई लेम्डा फो एंड सौन एक सिरीज बनता इसके में आप कितना याद करना भी कोई जूरूत नहीं है से इसकी लास्ट दो साल में क्यों देखा हूं है यहां से भी एक सिरीज बनाते हैं इसमें एबीसी क्या है कॉंस्टन अभी एंट सो अना के क्या हैं यह एंगे कॉंस्टन लेम्डा क्या फ्लस वेवलेंट आप लाइट मिव क्या है रिफ्रेक्टिव इंडेक्स अफ दा ग्लास प्रिजम भी दो प्रिजम में आप यूज करो गया इसकी रिफ्रेक्टिव इंडेक्स अभी ओके यह क्यों कैसे पुछा गया था देखिए क्योस्टन यह था एक प्वेंट पे क्या रिफ्रेक्टिव इंडेक्स रंगों के इसाब से चेंज हो सकती है भी अप दा ग्लास भी उल्टा समझ मैंता है अपको अपने ग्लास प्रिजम रख दिया भी इसका मिव 1.5 भी फिक्स है यह सबनो क्योस नहीं पुछ रख दा क्या रंगों के इसाब से क्या मिव ओप ग्लास से हो सकता है भी विल्क्रो सकता भी बने लग मियू मिलेगा और वॉलेट के लिये अलग मियू मिलेगा भी इसलिए भी पोलते है एक रेंज होता है झाल झाल